नमस्कार दर्शकों, आज हम जोर की ढाणी में हैं और ये सीकर के पास में स्थित है। आज हम आपसे परिचय कराएंगे एक ऐसे प्राकृतिक और रमणीय स्थल के ऊपर जहां प्रकृति और पंचतत्वों के साथ में चीज़ों को इस प्रकार जोड़ा हुआ है कि आने के बाद आपको भी भान होगा कि हम वाकई में प्रकृति से अगर जुड़े तो ना सिर्फ हम अपना खुद का संरक्षण कर पाएंगे, साथ में आने वाली पीढ़ियों को एक मिसाल दे पाएंगे। ऐसे ही एक ऐसी शख्सियत से हम आप लोगों को रूबरू कराएंगे। आज हमारे GaonVani स्टूडियो के इस रविवार विशेष कार्यक्रम आओ लौट चले गांव की ओर प्रकृति की ओर में आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। सर नमस्कार।
नमस्कार।
आ, सर हम सबसे पहले आपके परिचय से आरंभ करना चाहेंगे।
मेरा नाम कान सिंह निर्वाण है। जोर की ढाणी गोधाम कटराथल सीकर राजस्थान मेरे स्थान का नाम है। मेरे पास में दुनिया के अनेक देशों से पूरे भारत भर से लोग प्राकृतिक गो आधारित खेती और प्राकृतिक गो आधारित जीवन पद्धति सीखने और देखने के लिए लोग आते हैं। मैं भारत के प्रधानमंत्री और राजस्थान के अनेक राजस्थान और अनेक प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों के कृषि सलाहकार कमेटी का मेंबर भी रहा हूं। मेरे शुरू में 18 साल पहले मैं और मेरी पत्नी दोनों एक पेड़ के नीचे आके यहाँ इस वीरान जंगल में बैठे थे। न बिजली थी न पानी था। पानी हम दूर से लाते थे, लाइट थी नहीं, दीपक जला के काम निकालते थे। एक पेड़ के नीचे हमारी गाय, एक के नीचे घोड़ी और एक के नीचे हम। मेरा ये मानना है कि दुनिया में सर्वांगीण विकास के पूरे ब्रह्मांड में दो ही स्रोत हैं। ये मनुष्य प्रजाति भटक रही है जो आर्थिक विकास को सब कुछ मान रही है, यही पतन का जो है पराकाष्ठा है। मनुष्य के सदियों से जब से मनुष्य मात्र की उत्पत्ति हुई है तब से लेकर के और जब से मनुष्य ने समझना शुरू किया है तब सर्वांगीण विकास के दो ही स्रोत हैं, भक्ति और शक्ति। भक्ति का प्रतीक गाय है और शक्ति का प्रतीक घोड़ा है। आज भी दुनिया में पावर घोड़े से ही नापा जाता है। उन दोनों को केंद्र बिंदु जब बनाया हमने और तीनों पेड़ों के नीचे हम तीनों ने तपस्या शुरू की। ये जो आप देख रहे हैं, दुनिया में लोग घर बनवाते हैं, गेस्ट हाउस बनाते हैं, होटल बनवाते हैं, लेकिन हमने बनवाया नहीं, हमने बनाया है। बनवाने में सिर्फ पैसे लगते हैं और बनाने में पसीना लगता है। इसमें जो सुगंध और महक आ रही है वो हमारे पसीने की आ रही है। हमने लेबर का काम किया, हमने कारीगर का काम किया और रॉ मटेरियल अस्सी परसेंट हमने हमारे खेत का ही काम में लिया। तो इसको एक प्रारंभ किया हमने। इसके लिए मेरे दिमाग में पहले से थी कि मुझे कुछ लीक से हटके आने वाली पीढ़ियों के लिए, नस्लों के लिए कुछ दे के जाना है और जिस चीजों से हमारा शरीर बना है उसकी रक्षा के लिए मुझे कुछ उपाय करने चाहिए। इसी को आधार बना करके हमने यहाँ नेचर खड़ी की। फिर पिछले तीन साल से मैंने एक नया शोध किया और मेरे शोध से ज्ञात हुआ कि दुनिया में लोगों में एक भ्रांति फैली हुई है कि कोई रोग, कोई डिजीज, कोई बीमारी शरीर में होती है। ये बहुत बड़ी झूठ है। शरीर में कोई रोग नहीं होता है। रोग होता है व्यक्ति के मन में। इसके मेरे पास में अनेक प्रमाण हैं। कोई व्यक्ति कभी शास्त्रार्थ करे, विज्ञान की बात करे, तो सब चीजों का मैं बाकायदा उसको साबित करने को तैयार हूँ। लंबा विषय है, इसलिए मैं इस विषय को यहाँ नहीं रख पाऊंगा। दूसरा मेरा ये मानना है कि दुनिया में कोई व्यक्ति ऐसा है ही नहीं जो समस्याग्रस्त नहीं है, जिसमें कोई बुराई नहीं है। वो बुराई और समस्या किसी पेड़ पर लटकी हुई किसी ने आज तक नहीं देखी, न किसी के कमरे में बैठी देखी। वो सब के सब व्यक्ति के मन में बैठी हुई है। दुनिया में हर चीज का इलाज हो रहा है। अभी सैनी साहब कह रहे थे कि ठंडे रहते हैं, सर्दियों में गर्म रहते हैं, ये बीमार नहीं पड़ते, बहुत छोटी चीजें हैं। मैंने इससे आगे की कल्पना की कि ठंडा रहता नहीं रहेगा तो एसी लगा लेंगे, कूलर लगा लेंगे, गर्म नहीं रहेगा तो फिर हीटर लगा लेंगे, बीमार पड़ेंगे तो आईसीयू है ना। सवाल ये नहीं है, शरीर की बीमारी का सवाल ही नहीं है, ये मनुष्य का मन बीमार पड़ गया है, मन जो है बर्बाद हो गया है। और दुनिया में पहले हमारे यहाँ ऋषि मुनि के आश्रम में हम मन को ठीक करने के उपाय खोजते थे, वहां मानते थे, वो भी घर जैसे ही हो गए हैं, क्योंकि सीमेंट की जो दीवारें हमने खड़ी की है वो तीन सौ पैंसठ दिन नेगेटिव ऊर्जा छोड़ती है। जीन वही, संस्कार वही, संगत वही, शास्त्र वही, व्यक्ति बदल गया, लोग कहने जमाना बदल गया, जमाना नहीं बदला, आपका खान पान और वातावरण बदल गया। ये वातावरण का सबसे बड़ा दोष है। मैंने जब अध्ययन किया, शोध किया तो पता लगा <clears throat> कि जब बीमारी मन में है तो इस मन को कैसे ठीक करें। मन को ठीक करने के लिए हमारे ऋषियों ने, दार्शनिकों ने, हमारे महर्षियों ने, हमारे जो अवतारी पुरुष हैं उन्होंने ये कहा है कि आप साधना करो, स्वाध्याय करो, योग करो, शास्त्र अध्ययन करो। लेकिन मेरे अनपढ़ मन में एक विचार आया कि ये भी कैसे करे कोई आदमी, इसके लिए मन को कैसे तैयार करें। तो मेरे अध्ययन से मुझे ज्ञात हुआ कि इन सब चीजों के लिए सबसे पहली जो प्राथमिक जो प्राइमरी जो चीज है वो ये कि आपको वातावरण पॉजिटिव बनाना पड़ेगा। इस देश का दुर्भाग्य उस दिन शुरू हुआ जिस दिन इस देश के लोगों ने कपड़े, खाने की वस्तु और पौधे सुंदरता से खरीदने शुरू किए। हमारे पूर्वज इन तीनों चीजों को सदैव गुणवत्ता से खरीदते थे। प्रधानमंत्री जी आज कह रहे हैं मोटा पैरो मोटा खाओ, तो हमारे पूर्वज तो हजारों साल से कहते आए, उसी परंपरा के हम लोग हैं। तो ये खान पान जो है सबसे महत्वपूर्ण, और उससे भी बड़ा महत्वपूर्ण आपका वातावरण।
तो इस वातावरण को पॉजिटिव कैसे बनाया जाए, इसके लिए एक जर्मन और जापान दो देशों के साइंटिस्टों की एक बहुत शानदार लेटेस्ट रिसर्च है कि स्वाइन फ्लू, मलेरिया, टीबी गाय के गोबर की सुगंध से नहीं होती। जब मैंने इस पे दो तीन साल काम किया तो मुझे पता लगा कि बहुत छोटी बात कह गए हो। इससे भी बड़ी और आगे की बात यह है कि जहां गाय के गोबर से लिपी हुई दीवारें हैं, उन दीवारों पे कोई हानिकारक कीटाणु बैठ जाता तो रोग नहीं फैला सकता। और इससे भी बहुत आगे की बात, बहुत बड़ी बात वो है कि वो गोबर की दीवारें तीन सौ पैंसठ दिन पॉजिटिव ऊर्जा देती हैं, जिंदा होती हैं, इसलिए वहां नकारात्मक विचार आते ही नहीं। इसलिए हमने पूरी जगह गोबर का प्रवेश करवाया है। पेंट भी करवाया तो गाय के गोबर से तैयार किया हुआ ही करवाया है। हमने तय किया कि हमारे यहाँ पॉजिटिव वातावरण के लिए हम गाय के घी का दीपक जलाएं, होम करें, हवन करें। उसमें गाय के कंडे और गाय के गोबर ही होना चाहिए, गाय का घी ही होना चाहिए, दूसरा कभी स्वीकार्य नहीं। इस देश में क्या-क्या परंपराएं चल रही, भगवान के भोग लगाने जाते हैं, मंदिरों में यात्राएं करते हैं, सब झूठ है, पाखंड है। भगवान शास्त्री कहते हैं कि भगवान का भोग जो है, भगवान का प्रसाद जो है, सिर्फ गोमय है। गाय के घी, दूध, छाछ, दही से बना हुआ ही भगवान का प्रसाद है, बाकी सब जहर है। खिला रहे हैं भगवान को भी लोग बावड़ा बना रहे हैं। खैर, बहुत लंबा विषय है, इस पर मैं नहीं जाऊंगा। मैं ये कहना चाहता हूं आपसे कि हमने शुद्ध वातावरण में भी, शुद्ध खान पान में, शुद्ध खान पान में जो देश दुनिया बर्बाद हो रही है वो हो रही है शुद्ध प्रोसेसिंग में। शुद्ध उत्पादन पे तो जब से लोग जागे हैं तब सोचना शुरू किया है, लेकिन शुद्ध प्रोसेसिंग में आज भी देश सूता पड़ा है। हमारा आयुर्वेद कहता है कि आपकी रसोई का कोई भी सामान प्रोसेसिंग के वक्त रत्ती भर गर्म नहीं होना चाहिए। तेल ढाई सौ, दो सौ, ढाई सौ ग्रेड पे आग उगलता हुआ गर्म होके निकलता है, उसको हम रसोई में दोबारा गर्म करते हैं, शत प्रतिशत जहर बन जाता है। सत्तर परसेंट जहर हम केवल तेल में खा रहे हैं। हमारे इतिहास में कभी भी मसाले हमने पीसे हुए नहीं खाए और इसका दुष्परिणाम आपके मोहल्ले में, गांव में कहीं आटा चक्की चलती हो, उस आटा चक्की में पांच मिनट आप अंगुली लगा के बैठ सकते हैं? जब नहीं बैठ सकते तो उसमें प्रोटीन और गुणवत्ता बचती है। इस सोचने का हमारे पास वक्त ही नहीं है, क्योंकि ब्रांडेड कपड़े और लग्जरी गाड़ी और बड़ी कोठी से हमारा दिमाग बाहर आए तो हम इनके बारे में सोचें। हमारे पूर्वज किसी के यहाँ खाना खाते थे ना, सो इंक्वायरी करते, वो छुआछूत नहीं था। वो ये था कि वो बनाने वाला व्यक्ति, उत्पादन करने वाला व्यक्ति, उसका आचरण क्या है, उसका व्यवहार क्या है, उसका क्रम क्या है। क्योंकि स्पर्श विज्ञान और भाव विज्ञान स्पष्ट रूप से प्रकृति में अपना काम करती है, उन दोनों को हम भूल बैठे।
इसका दुष्परिणाम हम सब बच्चे जो है उछलंग हो रहे हैं। बच्चों का दोष नहीं है, सब दोष हमारा अपना है। इसलिए मैं किसी को दोष नहीं देता, व्यक्ति अब खुद सुधरेगा। मेरा ये मानना है कि आप देखा हुआ सुना हुआ भूल जाओगे, पढ़ा हुआ भूल जाओगे, देखा हुआ नहीं भूलोगे। और सत्यासी परसेंट ज्ञान देखने से आता है। इसलिए मेरे मन ने कहा कि तू कुछ कहना चाहता है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई नहीं सुनेगा। जो तू करना चाहता है वो करके दिखा दे। इसलिए हमने एक मॉडल खड़ा किया। और ये मॉडल कितना भी बिगड़ा हुआ मन हो, उसको ठीक करने का क्लासरूम बनाया है मैंने। यहाँ पूरे जीव पक्षी हमने पाले हैं, तीतर हैं, कबूतर हैं, टर्की है, मुर्गे हैं, खरगोश हैं, ऊँट है, घोड़े हैं, गाय हैं, बिल्ली हैं, कुत्ते हैं, सबका समय एक घाट पे पानी पीते हैं, कोई झगड़ा नहीं है किसी। ये नेचर बड़ी विराट है। तो इस मन को ठीक करने के लिए आपने देखा होगा एक बाज का चिन्ह बना हुआ जिसमें हमारी दूब लगी हुई है, फिर झरना है। उस झरने से मेरे मन में विचार आया कि हमारे ऋषि मुनि झरने पे जाकर के तपस्या क्यों करते हैं, नदी किनारे बैठ के तपस्या क्यों करते हैं। तो पता लगा कि उसमें से एक संगीत निकलती है और वो संगीत उस रूह को परमात्मा से जोड़ती है। तो हमने उस संगीत को निकाला और बाज बाज दूरदृष्टि और आत्मबल का सबसे बड़ा प्रतीक है। उस बाज पे बैठ करके उस संगीत को सुनोगे और गाय घोड़ी भक्ति और शक्ति के सानिध्य में सुनोगे, इतना भी बिगड़ा हुआ मन हो उसको केंद्र बिंदु में आना ही पड़ेगा। जब आपका मन केंद्र बिंदु में आ गया तो धरती की सब बीमारियों और सब समस्याओं का समाधान हो। व्यक्ति का मन ही बिगड़ रहा है। धरती पे दुनिया में मैं आपके चैनल के माध्यम से चैलेंज देके कहता हूं दुनिया के तमाम बुद्धिजीवियों को कि पूरी दुनिया में कहीं भी मन का इलाज नहीं हो रहा, न साधु कर रहा है, न कोई संत कर रहा है और न कोई और कर रहा है। ऐसा कोई कर रहा है सबसे स्पष्ट रूप से तो एक ही केंद्र आज की तारीख में, वो कनेरी मठ और उसी की शाखा ये जोर की ढाणी। कनेरी मठ कोल्हापुर में एक देव पुरुष है जो महा पंच महा मनुष्य का दुर्भाग्य देखिए आप, जिससे उत्पन्न हुआ उसी को रात दिन नष्ट कर रहा है। पता ही नहीं है इस देश में नब्बे परसेंट लोग तो मस्त हाथी की तरह घूम रहे हैं, उनको पता ही नहीं शरीर किससे बना है। डिग्रियां लेके घूम रहे हैं, पीएचडी करके घूम रहे हैं और उनको नहीं पता कि शरीर तो लावारिस लोगों का कोई भला कर सकता है, कोई लावारिस लोग किसी का भला कर सकते हैं। आने वाली नस्लों को डुबो के जाएंगे, प्रकृति को नष्ट करके जाएंगे। ये दुर्भाग्य ये है कि इस मानव जनित जो विकास है इसको विकास कर रहे हैं, ये विनाश की पराकाष्ठा है। प्रकृति जन्य विकास होगा तो ही दुनिया का कल्याण होगा। ये सीमेंट के पहाड़, ये रोडें, ये बड़ी बड़ी भवन बिल्डिंग है, ये विकास है तो विनाश है। विकास तो वो है जिसमें जमीन में पानी बढ़ा के दिखाते हैं, प्रकृति में पौधे लगा के दिखाते हैं और सब जीवों को, धरती के जितने जीव हैं उनको संतुष्ट करके दिखाते हैं, वो अपनी मस्ती में रहें, इसका नाम विकास है। हम गलत ट्रैक, गलत दिशा में भाग रहे हैं।
उस दिशा को वापस अपनी जड़ों की ओर मोड़ने के लिए मैं अक्सर जो विद्यार्थी आते हैं उनसे कहता रहता हूँ कि आप रोज हवाई जहाज में उठो, चांद पे प्लाट भी कटाओ, मैं बहुत बड़ा पक्षधर हूँ, मैं विज्ञान का भी बहुत बड़ा पक्षधर हूँ, लेकिन आपको पेड़ों से प्रेरणा लेनी चाहिए। पेड़ पत्तियां बदलते हैं, टहनियां बदलते हैं, वो कभी अपने रूट्स नहीं बदलते। और जो समाज, जो प्रजाति, जो लोग अपना रूट्स बदलते हैं वो समूल नष्ट हो जाते हैं। और ये मनुष्य रात और दिन अपने रूट्स बदलने में लगा हुआ है, कैसे बचेगा? अभी आधुनिक विज्ञान ने भी कहना शुरू कर दिया है कि कुछ चंद सालों में हम हमारी जड़ों की ओर नहीं आएंगे तो भगवान भी बचाने नहीं आएंगे। और अब की बार मनुष्य अकेला नहीं बर्बाद होगा, संपूर्ण प्रकृति का विनाश करेगा। इसलिए मेरी जिंदा और जागते लोगों से अपील है कि जाग जाए, इस भौतिकवाद मानव जनित विकास को विकास नहीं माने और प्रकृति के साथ चले। प्रकृति का जैसे जल पानी नीर एक है, वैसे धरती गाय प्रकृति तीनों एक है। ये गाय सृष्टि की चेता है, जगत जननी है। इस देश को जब तक समझना है, देश जब समझ में आएगा जब गाय समझ में आएगी, क्योंकि भारत बना है गांव से और गांव कहते ही उसको है जहां गाय होती थी। बिना गाय के गांव समझ में नहीं आएगा और बिना गांव के भारत समझ में नहीं आएगा। इसलिए भारत को समझना है, धरती को समझना है, प्रकृति को समझना है, इनका पोषण करना है, तो देसी गाय की शरण में आना ही पड़ेगा। मेरा पूरा देश प्रकृतिजन्य है और जो लोग आते हैं, हमारा ये लोगों को कहना है कि आप ऐसी जगह नहीं जाएं जहां देखना है, घूमना है, मस्ती करनी है। वैसी जगह जहां जहां सीखना है और प्रकृति से जुड़ना है और प्रकृतिजन्य मस्ती करनी है। इसके लिए हमने इसमें धीरे धीरे संसाधन भी जुटाए हैं। हमने रेन बाथ का बच्चों के लिए बहुत शानदार, जैसे आप आजकल लोग बरसात में नहाना भूल गए, तो हम उस नहाने का स्वाद भी उनको देने के लिए हमने प्रकृतिजन्य चीज़ें डेवलप करने की कोशिश की है। ऐसे झरने किए हैं, ऐसे बच्चों के खेल खिलौने के भी हम संसाधन जो है, हमारे पास ऊंट भी है, बच्चों को ऊंट की सवारी कराते हैं, घोड़ों की सवारी। हम अब दुर्भाग्य देखिए आप, लोग समझ नहीं पा रहे हैं। जो हमारे पूर्वज, मेरा ये मानना है, मैं आपको बहुत स्पष्ट बता देता हूँ, मेरे गेट में कोई व्यक्ति आता है उसमें जाति नहीं पूछता हूँ, मैं उससे पूछता हूँ कि तू जानता क्या है। यदि वो खेती का काम जानता है, खेती वो करता है और गाय पालता है, तो पाकिस्तान का कोई मुल्ला भी है तो मेरी जात का है। मैं पूरे देश और दुनिया के लोगों को संदेश देना चाहता हूँ कि जाति का सीधा अर्थ है तू जानता क्या है। ये इन दुकानदारों के द्वारा बिछाई हुई बिछात है, न कोई पंथ है न कोई जाति है, ये सब अपने कर्मों के हिसाब से करते रहें। धर्म सबका एक है, धर्म बदलता नहीं। पाकिस्तान के लोगों को आग जलाती नहीं है, पानी का धर्म बदल जाता है वहां पर।
धर्म तो इकट्ठे है जिसका कोई काट नहीं है। सनातन जो है दुनिया की सबसे बड़ी परंपरा है, दुनिया का सबसे बड़ा धर्म है वो सनातन है। बड़ा नहीं, मैं तो करूं संपूर्ण धर्म वही है। उसी के बाकी के लोगों ने कोई मुस्लिम बन गया, कोई हिंदू बना फिर रहा, कोई ईसाई और जैन बना फिर रहा, ये पंथ हैं और ये पंथों को दुकानदार चलाते हैं अपने नियमों से, और धर्म को प्रकृति चलाती है। जो प्रकृति में नहीं है वो धर्म में नहीं है, धर्म में नहीं है वो प्रकृति में नहीं है। तो एक दूसरे का एक समन्वय है ये। इन सब बातों को समझाने के लिए, सीखने के लिए आए लोग, देखें और करें। अब आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे।
बिल्कुल सर, बहुत ही अच्छा लगा आपने इस जो हमारे इस GaonVani स्टूडियो का जो रविवार विशेष कार्यक्रम जिसे हम विगत दो वर्षों से नियमित रूप से चला रहे हैं, आज वाक्य में आपसे मिलकर हमें लगा कि जो टैगलाइन हमने आओ लौट चले गाँव की ओर प्रकृति की ओर, आपने अपने पूरे अट्ठारह से बीस सालों का जो एक पूरा का पूरा एक कहें कि रिसर्च और जो मेहनत आपने बताई कि एक पेड़ और एक अपनी धर्म पत्नी के साथ आप एक छोटे से शुरुआत से प्रकृति से जुड़कर आपने इतना एक अच्छा नवाचार करके और निश्चित रूप से एक ऐसा मॉडल डेवलप किया है कि जिसे हम देखकर हमें भी भान हुआ है कि वाकई में आ, प्रकृति की ओर यहाँ आकर भान होता है कि हम प्रकृति के साथ जुड़े हुए हैं। एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है जो हमने भी, भी यहाँ पर आने के बाद भान हुआ हमें। आ, सर जिस प्रकार आपने ये स्थापित किया जोर की ढाणी, तो जब आप इसे आरंभ से मतलब स्थापित कर रहे थे और आज तक जब आप इस यात्रा वृंत में चले हैं तो ऐसी कौन-कौन सी समस्याएं आपके सामने आई और इसको बनाने के लिए आपने कहा कि 80% चीजें आपने यहीं से अपने फार्म से ही कलेक्ट करके और फिर उनको आपने बनाया है, तो ऐसी कौन सी समस्याएं आपको आई और किस प्रकार उसका आपने समाधान निकाल कर और आगे आप बढ़े?
पहले तो सैनी साहब, मैं आपकी सोच और आपकी पूरी टीम को साधुवाद देता हूं कि आपने आज के मनुष्य के कल्याण के लिए, प्रकृति के कल्याण के लिए और इस दुनिया को बचाने के एक अभियान में अपनी आहुति दी है। इससे बड़ा और सुंदर कार्य कोई नहीं हो सकता जो आप कर रहे हैं। हम सब मिलके, मेरा जिंदे और जागते सब लोगों से अपील है कि अब जाग जाओ और जिंदा होने के सबूत दे दो, नहीं सब कुछ हमारे हाथ से चला जाएगा। इसलिए सबको जगाने में जो आप योगदान दे रहे हैं, इसलिए आपकी पूरी टीम और आपको बहुत बड़ा साधुवाद है। मैं समस्या का मैंने आपसे कहा ना कि समस्या दुनिया में है ही नहीं, केवल मन में होती, और मन हमने कभी कमजोर किया ही नहीं, क्योंकि हमारे पास बेस हमारी गाय है। हमने जब हमें सुबह जरूरत पड़ी कि रात को हम सोए, हमें जरूरत की सुबह सौ रुपये चाहिए, मैंने किसी रिश्तेदार से, किसी मित्र से कभी सौ रुपये उधार भी नहीं ली और न कोई हमने एक रुपये सब्सिडी ली। मैं सरकारों में आंखें जाग के सीधी आंख में आंख डाल के बात करता हूँ, चाहे वो प्रधानमंत्री हो चाहे मुख्यमंत्री।
क्योंकि मैं एक रुपया सब्सिडी खाता ही नहीं। कोई इसलिए नहीं कहता कि मैं इनके यहाँ जाता हूं तो इसमें से ये इसलिए भाग रहे हैं, ना ना। मुझे लोगों ने कहा कि आप जिस बेबाकी से बोलते हैं आपको पद्मश्री नहीं मिलेगा। मेरे बॉस पद्मश्री मेरे ही साथियों को लगभग मिला है। मैंने कहा कोई बात नहीं, नहीं मिलेगा, सच्चाई कहना नहीं छोड़ूंगा, सच्चाई कहूंगा, ठोक के कहूंगा। तो ये हमारी समस्या मैं मानता ही नहीं हूं, इसलिए मैं जीवन में बहुत क्लियर है।
बिल्कुल सर,
पसीना बहाया हमने, आपका ना पसीना टपकाया हमने, और उससे हमने सब निर्माण करी। हम कहीं बाहर कमाने नहीं गए। यहाँ पांच पांच लाख रुपए उन बच्चों की फीस भरी, उनको आधुनिक शिक्षा दिलाई। आधुनिक चीजों से मेरे तीन बेटे हैं और एक बेटी है। बड़ा बेटा इंटरनेशनल घुड़सवारी करता है, उससे छोटा नेशनल कबड्डी खेल के ऑस्ट्रेलिया टीम में जा रहा है, उसकी छह फुट दो इंच हाइट है। बेटी ने 93% से ट्वेल्थ पास किया, क्लेट क्लियर किया, लॉ करेगी। उससे बेटा जो है ट्वेल्थ में आया है, वो भी नब्बे परसेंट से ऊपर नंबर लाएगा। तो वो कोई महत्वपूर्ण नहीं है, हम तो सब इसी से जोड़ रहे हैं। प्रकृति में हमारा सब काम हो रहा है। हम सुबह पाँच बजे, साढ़े चार बजे उठ जाता हूँ मैं, सुबह से लेकर शाम तक हम इसी धुन में लगे रहते हैं। और लोग सौ पचास दिल्ली मेरे पास आते हैं, उनको हमसे जितना बन पाता है, जो, जो हमसे हो सकता है वो उनको देने की कोशिश करते हैं।
बहुत ही अच्छा लगा सर। और जिस प्रकार आपके विचार और जो चीज़ हमने जानी उससे हमें भी एक प्रेरणा मिली और निश्चित रूप से जो अभियान हमने इन दो सालों में लेकर यहाँ तक आए हैं, आज वाकई में हमें आपसे जुड़कर और ऊर्जा का हमें संचार हुआ है। इसे हम और एक नए जोश के साथ आगे बढ़ाने का काम करेंगे। एक चीज़ मैं और जानना चाहूँगा कि सर, जिस प्रकार अभी सामने आपने बताया कि ये जो हट आपने बनाया है, इसमें मतलब कि जो दिन का टेम्परेचर है, तो इसके पीछे जो साइंस है, क्या किस तरीके से आपने इसको?
आपने देखा होगा सैनी साहब, मेरा एक भी रूम एक जैसा नहीं।
हाँ बिल्कुल सर,
आपको लगेगी ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, हाँ, सब अलग से।
सब चीजें अलग हैं। बिल्कुल,
और इसका विज्ञान है, मेरे पौधे का विज्ञान है, मेरे घर बनाने का विज्ञान है, और किस जगह क्या बनेगा इसका फैसला। जैसे आपने देखा होगा कि जमीन, ये प्रकृति जिंदा है या मुर्दा है?
प्रकृति तो जिंदा ही है।
जिंदा है, सजीव है ना।
बिल्कुल।
और जमीन
जमीन भी सजीव है।
सजीव है ना।
बिल्कुल।
और फिर हमारे गाय तो सजीव है ही।
बिल्कुल।
तो तीनों की भाषा, सजीव की भाषा भी होती होती है ना।
बिल्कुल होती है।
तो तीनों से कोई बात करता है?
बात अगर अपन अंतर मन से करें तो
कोई भाषा जानता है? नहीं नहीं, कोई भाषा जानता है? क्या दुर्भाग्य नहीं है?
बिल्कुल।
पहले भाषा जानते थे हमारे पूर्वज। आपको ध्यान हो, अपने गांव में जाके पूछना कि हमारे सनातन में कोई भी कास्ट का व्यक्ति, मैं जाति की बात ही नहीं करता, सनातन में हम पांच ऋषि समुद्र मंथन में गाय के से पांच गायों की सेवा करने के लिए पैदा हुए, उनके ढाई सौ उपगोत्र हैं। उन सब उपगोत्रों के हम सनातन के लोग संतानें हैं।
जातियां श्रेष्ठ नहीं होती, व्यक्ति श्रेष्ठ होता है और व्यक्ति अपने विचारों और श्रेष्ठ सोच से श्रेष्ठ होता है। इसलिए कोई इस वहम में रहे कि फला व्यक्ति इस जाति में जन्मा इसलिए श्रेष्ठ है, तो नाली में भी पड़ा है। इन सब बातों को जब हमने बेस बनाया तो पता लगा कि हमारे संस्कृति में जब कोई घर बनाता था तो छप्पर ही बांधे, पर वो विद्वान जो इसको ब्राह्मण कहा गया, ब्रह्म को जाने सो ब्राह्मण है, वो ब्रह्म को जानने वाले व्यक्ति के घर में जाता और उससे पूछता कि मैं कहां से क्या बना लूं, तो वो वहां आकर के कहता तू यार यहाँ ये बना ले। वो अपने दिमाग से, अपने विवेक से उसे जमीन से बात संवाद करता, तारतम्य बैठा था, तो वो वहां बता देता। अब आजकल लोग इस धरती माता के साथ बलात्कार करते हैं, न हाथ जोड़ते हैं न पूछते हैं, ठोकते हैं, ठोक करके और फिर बना देते हैं। इसलिए रोते ही फिरते, गले लेके ही आते हैं। तो जमीन से बात करें, मैं किसान उसको मानता हूं, प्रकृति से संवाद करे और गाय से आंख मिलाए। सिर्फ किसान और इस देश का सनातन का सच्चा सिपाही वही होता है। और मुझे तीनों की भाषा आती है, मुझे और कोई भाषा आए ही नहीं है, लेकिन इन तीनों से मुझे बात करना, और ये बात मैं चाहता हूं कि देश का प्रत्येक नागरिक करना चाहिए, तभी कल्याण है, नहीं तो पतन सुनिश्चित।
सर, हम ये भी जानना चाहेंगे, जिस तरह से आपने हमें बताया कि ये जो निर्माण का जो विज्ञान जो आपने बताया, तो ये जो आपने अलग-अलग तरह के हर रूम को एक अलग एक आकार दिया और उसके पीछे भी आप बता रहे हैं कि एक अलग तरह का एक विज्ञान है, तो थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे और हमारे श्रोताओं को भी बताना चाहेंगे।
जैसे आपने पीछे वो गोल झोपे देखे दोनों लकड़ी से बने, वो लकड़ियां दो तरह की लकड़ियां, दोनों मेडिसिन प्लांट की।
बिल्कुल सर, देखिए। यस सर।
सर आपने हवन एक देखे होंगे सरकंडे की साक्षी में होते। सरकंडा संपूर्ण विज्ञान है, आयुर्वेद की बहुत बड़ी औषधि है, और वो दोनों औषधि लकड़ियां, तीनों का त्रिवेणी संगम है। रोगी सोए तो निरोग और निरोग सोए तो रोगी नहीं हो।